हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ breakfast में सूजी का upma और वो भी कुछ टिप्स के साथ। प्याज, हरी मिर्च, अदरक, गाजर, टमाटर और धनिया पत्ता मैंने लिया है यहाँ। सबसे पहले मैंने अदरक, प्याज और हरी मिर्च को इस तरह के एक चॉपर में चॉप कर लिया है ताकि ये बिल्कुल महीन चॉप हो जाए। आप चाकू की सहायता से भी कर सकते हैं इस तरह से बिल्कुल महीन। अब इसे हटाने के बाद मैंने गाजर को भी इसी तरह से चॉप कर लिया है, कुछ इस तरह से। टमाटर और धनिया पत्ता को भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लिया है। ये रोस्टेड सूजी है, सेमोलिना। आपके पास अगर रोस्टेड ना हो तो रोस्ट करके लें। अब मैंने एक पैन में दो टेबलस्पून सनफ्लावर ऑयल डाल करके इसमें एक टीस्पून सरसों का दाना डाला है। इसके फूटते ही जो पहले चॉप करके रखा हुआ प्याज, अदरक, हरी मिर्च है, इसे डाल देंगे। साथ ही एक सूखी लाल मिर्च इसे भी डाल देंगे। एक दो मिनट के बाद जो गाजर है इसे भी डाल देंगे। कुछ मिनट्स इसी तरह से फिर से इसे सौटे कर लेते हैं और अब जो टमाटर है इसे भी डाल देंगे। इसी समय नमक भी डाल देंगे स्वाद अनुसार, ताकि ये टमाटर इसमें जल्दी से गल जाए। अब इस तरह से थोड़ी देर फ्राई कर लेने के बाद अब इसमें जो सूजी या semolina है, ये दो कप मैंने लिया है, इसे डाल देंगे और इसे हल्का सा भून लेंगे। दो से तीन मिनट काफ़ी रहता है। इसे थोड़ा गर्म होने की ज़रूरत होती है क्योंकि ये पहले से ही रोस्टेड है, तो ज़्यादा देर इसको रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। इस समय हम चेक कर लेंगे कि नमक बराबर है या नहीं। अब आंच को बिल्कुल लो कर लेंगे, ये पहला टिप है। और ढाई कप मैंने पानी उबाल कर रखा हुआ है, इसे गर्मा गर्म ही उबलते हुए इसमें डालेंगे। आंच धीमी है, इसे अभी इमीडिएटली मिक्स नहीं करना है। वन टीस्पून घी डालेंगे और इसके बाद ही स्पैचुला से हल्का सा इसे इस तरह से हिलाएंगे और मिक्स करेंगे। तो इससे ये होगा कि जो पानी है ये एब्जॉर्ब हो जाता है तब तक, और इसके बाद ही हम इसे मिक्स करेंगे। आखिर में धनिया पत्ता को भी हम डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से इसके जो भी लम्ब्स है इसको निकाल लेंगे। अब दूसरा टिप, इसे ढक करके रखेंगे दो से पाँच मिनट और इसके बाद जब हम खोलेंगे तो हमारा upma बहुत ही सॉफ्ट और tasty रहता है। तब तक इसका फ्लेवर भी इसमें पकड़ लेता है और ये बहुत ही सॉफ्ट रहते हैं खाने में। वैसे तो upma ऐसे भी खाया जा सकता है, इसके साथ अगर कोई साइड डिश हो, कोई ग्रेवी वाला तो भी खा सकते हैं। यहाँ आज मैंने केले और चीनी के साथ सर्व किया है। यहाँ केरल में upma इस तरह से भी खाते हैं, स्पेशली बच्चों को इस तरह से upma खाना बहुत ही पसंद है और ये इतने सॉफ्ट बने हैं, इतना अच्छा बना है कि इसे सभी लोग पसंद करेंगे। आप भी इस टिप्स के साथ एक बार इस upma को ज़रूर ट्राई कीजिए और अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें।